Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस करते हैं UPSC के लिए। हर एक पर्टिकुलर पेज से जो भी हमारे काम की न्यूज़ होती है UPSC PRELIMS प्लस MAINS के एग्जाम्पल और MAINS के क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहला सेक्शन रहता है पूरे न्यूज़पेपर का ओवरऑल ओवरव्यू ले लेना। राजस्थान में कैबिनेट का रिसफल हुआ, गवर्नर ने ओथ दिलवाई पहला, और संयुक्त किसान मोर्चा जो ऑर्गेनाइजेशन है किसान की, जो प्रोटेस्ट कर रहे थे वो बोल रहे थे एमएसपी के लिए लीगल बैकिंग दो, ये चेक करेंगे एमएसपी क्या होता है, और इलेक्ट्रिसिटी बिल को भी आप रिपील करो, खारिज करो, राइट। दिल्ली के स्कूल फर्दर बंद ही रहेंगे जब तक एयर क्वालिटी इंडेक्स अच्छी नहीं हो जाती। सोशल ऑडिट करना ज़रूरी है। राजस्थान में एक स्कीम लाई गई है सोशल ऑडिट की, इसको हम डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद कुछ एडिटोरियल्स हैं जो हम डिस्कस करने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं जो आप अपनी एनालिटिकल थिंकिंग और UPSC MAINS क्वेश्चन में आप इसे इंक्लूड कर सकते हैं। काउ के लिए एक वेलफेयर स्कीम लाई गई है मध्य प्रदेश में, इसको डिस्कस करेंगे। डेटा प्रोटेक्शन बिल ये क्या है इसको जानेंगे। और माना जा रहा है कि जो अर्बन पुअर है उनमें लाइफ एक्सपेक्टेंसी जो रेट है वो बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, इसके पीछे के कारण जानेंगे और साथ ही साथ उसके सॉल्यूशन भी जानेंगे। देखिए बहुत सिंपल है, येलो पेन से अगर हम हाईलाइट कर रहे हैं तो इसका मतलब है करंट की चीज़ें, ब्लैक पेन से है मतलब उसका नेगेटिव पॉइंट, क्या क्या रीज़न हो सकते हैं, ग्रीन का मतलब है सॉल्यूशन, ठीक है। फिर वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ डिस्कस करेंगे, फिर बिजनेस लेवल की news. But without moving further आपको क्या करना है, pr publication टाइप करना है बिना स्पेस दिए, ठीक है। pr publication बिना स्पेस दिए आप टेलीग्राम में सर्च करोगे तो आपको लिंक मिल जाएगा। ये है बिना स्पेस दिए pr publication. Now pr publication के आपके जो हैं दो पेड ग्रुप चलते हैं, जिसमें सिर्फ एक तो होता है ईयरली प्लान जो सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, जिसमें करंट अफेयर के notes, daily answer writing, six to twelfth notes, phone guidance आपको मिलेगी पूरे एक साल तक। और आप ऐसे Google pay, phone पे के थ्रू पेमेंट करके आप ये ईयरली प्लान में हमसे ऐड हो सकते हैं। वैसे टेस्ट सीरीज प्लान का UPSC सी सेट का वीडियो कोर्स है। साथ ही साथ हमारा गारंटेड 60 बैच का है जो 15 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है। 6-7 क्लासेस हमारी हो चुकी हैं, 13 मंथ का करंट अफेयर लाइव पढ़ाएंगे, इसमें जीएस के सभी सब्जेक्ट हम कराएंगे। गारंटेड 60 बैच के बारे में ज़्यादा जानने के लिए इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। नाउ बात करते हैं सबसे पहले न्यूज की। Rajasthan cabinet expanded 15 minister take oath of office. देखिए ये तो हर जगह होता है, रीसफलिंग हर जगह होती है, मिनिस्टर हर जगह बदले जाते हैं, बट क्वेश्चन आता क्या है कि यार जो मिनिस्टर नए बदले गए हैं उनको शपथ कौन दिलवाएगा, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उनको शपथ कौन दिलवाएगा। तो गवर्नर राजस्थान के हैं कालराज मिश्रा, उन्होंने ही ओथ दिलवाई इन नए मिनिस्टर्स को, कहाँ, राजभवन में, ठीक है। तो मिनिस्टर्स को, जो हमारे स्टेट के मिनिस्टर्स होते हैं उनको ओथ कौन दिलवाता है, ये चीज़ याद रखना। स्टेट के राजस्थान के मिनिस्टर को ओथ दिलवाई गवर्नर ने।
और गवर्नर कौन है? कालराज मिश्रा। तो यहाँ पर से सिर्फ ये आपकी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और कुछ नहीं है, ठीक है। ये रिसफलिंग होती रहती है, पॉलिटिकल न्यूज़ है। हालांकि यहाँ से एक चीज़ एक्सट्रैक्ट की है कि गवर्नर ने यहाँ ओथ दिलवाई, जो कि polity में डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ करते हैं, संयुक्त किसान मोर्चा। अभी हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने अनाउंस किया था कि जो तीन अ, किसान बिल हैं उनको हम रिपील करने वाले हैं। संयुक्त किसान मोर्चा ये चाह रहा है कि लीगल बैकिंग मिले एमएसपी के लिए। अभी मैंने ये बोला, हर एक राज्य में एग्रीकल्चर मंडीज़ होती हैं, एपीएमसी मार्केट होती हैं, बट वहाँ पर ये इंश्योर किया तो जाता है एमएसपी, बट कोई एक लीगल कानून नहीं है। मैं कहूँगा संयुक्त किसान मोर्चा की एक बहुत जेन्युइन सी डिमांड है, अगर आप मिनिमम सपोर्ट प्राइस देते हैं, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का मतलब क्या होता है, किसान, अ, जो है फसल उगाएगा और हर एक फसल के लिए एमएसपी डिक्लेयर कर दी जाएगी। बहुत बार किसान क्या होता है, अपनी फसल लेके जाता है, वो मन में तो ये सोच के आता है सौ रुपये पर केजी बेचूंगा, बट वहाँ की हालात देखकर ऐसा लगता है कि वो सौ के जी भी नहीं बिकेगी, वो सिर्फ बीस पर केजी बिकेगी, बीस रुपये। तो अगर सरकार एमएसपी तय कर लेती है तो हर एक मंडी को क्या करना पड़ेगा, अगर एमएसपी सपोज तैंतीस रुपये फिक्स किया है तो तैंतीस से नीचे वो उनकी फसल नहीं बिकेगी, ठीक है। तो ये एक अच्छा होता है। पर संयुक्त किसान मोर्चा ने ये बोला है कि हमें लीगल बैकिंग चाहिए, मतलब एक कानून बनाओ आप, एक लॉ लेके आओ, ठीक है, एक लॉ लेके आओ, तभी एमएसपी के लिए एक लॉ होना चाहिए जहां पर सभी किसानों को ये इंश्योर करना चाहिए कि आप अगर फसल उगाएंगे तो आपको इतने कीमत तो इस फसल की मिलेगी ही मिलेगी। उसके साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी बिल को भी रिपील प्लस और जितने भी तीन कानून हैं उनको भी फॉर्मली रिपील करने की बात की गई है। बट मेजर क्वेश्चन ये आएगा इस पूरी न्यूज़ से कि और कौन-कौन से ये डिमांड कर रहे हैं। यार देखिए, अगर सरकार ने अनाउंसमेंट की है कि हम, अ, जो तीन फार्म लॉज आए थे उनको रिपील करेंगे, तो उसके साथ साथ संयुक्त किसान मोर्चा या जो फार्मर प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको भी म्यूचुअल एक कॉपरेशन वाली पॉजिटिव सेंस लानी चाहिए। इस पर और ज़्यादा संयुक्त किसान मोर्चा की डिमांड ये आई कि जो एयर क्वालिटी इतना ज़्यादा पॉल्यूशन करते हैं तो जो पीनल प्रोविज़न है उनको हटा दिया जाए। और दूसरा, जो किसान प्रोटेस्ट कर रहे थे सरकार के अगेंस्ट, उनसे जो केसेज उनके अगेंस्ट रजिस्टर थे उनको भी हटा देना चाहिए, ऐसा ये डिमांड कर रहे हैं। उसके साथ साथ जो प्रपोजल है, विंटर सेशन नवंबर उनतीस से शुरू होगा और उसी दिन से, अ, जो रिपील करने की बात करनी चाहिए कि जो बिल लाए गए हैं तीन बिल, उनको हटाने चाहिए। बिल के कंट्रोवर्सी इश्यू मैं हमेशा बताते आया हूँ। एक कंट्रोवर्सी तो इश्यू ये था, जो तीन फार्म लॉस थे उनमें से ये था कि जो बिजनेसमैन होंगे ना, जो प्राइवेट प्लेयर है, अनलिमिटेड नंबर में स्टॉक रख सकते हैं। मतलब सोचो एक बार एक बिजनेसमैन ने सभी किसानों की फसलें खरीद ली तो फिर वो अपने मन से रेगुलेट करेगा ना जितने भी प्राइस होंगे, ठीक है, पहला ये। और एमएसपी जो एपीएमसी मार्केट है उसके बाहर ये अलाउ कर दिया गया था कि जो प्राइवेट प्लेयर्स हैं वो भी बेच सकते हैं फसलें, मतलब वो भी खरीद सकते हैं किसानों से फसलें। तो वहाँ पर एमएसपी इंश्योर नहीं हो रहा था। तो अभी देखते हैं विंटर सेशन जब शुरू होगा। पर एक रिपील आ, किसी भी एक कानून को हटाया कैसे जा सकता है? बहुत सिंपल है। लोकसभा में या राज्यसभा में बिल पास होगा, फिर किसी में भी पास होगा, फिर लोकसभा में हुआ तो राज्यसभा में जाएगा, फिर प्रेसिडेंट का एसेंट मिलेगा और वो बिल एक्ट बन जाएगा और उसी एक्ट में लिखा होगा कि ये सभी कानून हटा देने चाहिए। आई थिंक ये आपको ये news general studies paper two की एकदम क्रिस्टल क्लियर हो चुकी होगी, राइट। चलिए नेक्स्ट है, दिल्ली के स्कूल बंद होंगे जब तक फर्दर ऑर्डर नहीं आ पाते। अब वेरी पुअर कैटेगरी में तो पहुंच चुकी है। डेली के बेसिस पर कैलकुलेट किया जाता है एयर क्वालिटी इंडेक्स को। एयर क्वालिटी इंडेक्स 349 है, वेरी पुअर जोन में आ चुकी है। और ए क्यू आई के बारे में जान लेते हैं। National air quality index prelims general studies paper three environment. देखिए छः कैटेगरी में हमारी ए क्यू आई होती हैं, good, satisfactorily, moderately polluted, poor, very poor, severe. अभी वेरी पुअर में आ चुकी है। डेली इसको कैलकुलेट किया जाता है। आठ मेजर एयर पॉल्यूटेंट्स होते हैं जिनको चेक किया जाता है, जैसे ground level ozone, P M ten, P M two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia, lead. ठीक है, ये सब चेक करेंगे। अगर किसी का भी लेवल बढ़ा तो एयर क्वालिटी इंडेक्स और ज़्यादा सीवियर हो जाएगी। 2014 में ये लॉन्च किया गया था, one number one colour one description, और इसमें ये सब मेजर किए जाएंगे। ये डेवलप किया था सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने in consultation with IIT Kanpur, और एयर क्वालिटी के प्रोफेसर भी यहाँ पर थे। नाउ बात करते हैं सोशल ऑडिट की। देखिए राजस्थान में एक स्कीम लाई गई सोशल ऑडिट की, जो कि मैं कहूँगा एक बहुत अपने आप में पोटेंशियल वाली स्कीम है, जो कि एक पर्टिकुलर ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी रखेगी हर एक राज्य में। देखिए राजस्थान ने लेके आया है सात, राजस्थान की स्कीम क्या है सात, state government society for social audit accountability and transparency. मतलब कोई भी सरकारी स्कीम आ रही है, सपोज मान के चलो राजस्थान में एक स्कीम है आ, कि कम्युनिटी किचन खोलने हैं, सभी लोगों को पाँच रुपये थाली दी जाएगी, बट बैक एंड में कितना सरकार का सामान करप्शन या ब्लैक मार्केट में बेचा जा रहा है उस पर कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं है। तो उसके लिए क्या किया जाएगा, सोशल ऑडिट। सोशल ऑडिट में हर चीज़ें चेक की जाएंगी कि पर्टिकुलर अगर पर डे एवरेज पंद्रह सौ लोग खाने आते हैं उस कम्युनिटी किचन में, तो जो खाना है वो कितना लगेगा। वो सपोज मान के चलो पच्चीस के जी लगा हर चीज़, चावल लगा, ये लगा, दाल लगी, ये सब चीज़ें पच्चीस पच्चीस के जी, पर पीछे ब्लैक मार्केट में सामान पचास पचास किलो उड़ाया जा रहा है। तो इन सब का सोशल ऑडिट होगा तो इससे करप्शन रुकेगा और जो वेलफेयर स्कीम जहाँ तक पहुँचनी चाहिए पर्टिकुलर वो डेली रूटीन वाइज पहुंचेगी। तो कॉन्सेप्ट क्या है सोशल ऑडिट का? Is being extended to more department and government scheme in Rajasthan in attempt to ensure transparency और अकाउंटेबिलिटी लानी चाहिए इन यूटिलाइजेशन ऑफ फंड। मैंने बोला ना फंड का ही मेन लोचा रहता है, चाहे मनरेगा चल रहा है, किसी भी चीज़ में सोशल ऑडिट अब राजस्थान की सरकार ने कर दिया है। अब बात करते हैं आज के एडिटोरियल्स की। आप लोगों ने आ, स्वच्छ सर्वेक्षण आ, जो है 2021 का रिजल्ट देख लिया हो गया इंदौर सिटी के बेसिस पे। इसमें तो बहुत सारी कैटेगरी हैं, बट दो कैटेगरी हम याद रखना, एक सिटी के बेसिस पर। सिटी के बेसिस पर इंदौर इंदौर फर्स्ट है, सूरत विजयवाड़ा सेकंड थर्ड है, और इंदौर सिटी तो पिछले पाँच सालों से सबसे क्लीनेस्ट सिटी भारत की मानी जाती है। राज्यों में छत्तीसगढ़ थर्ड टाइम में क्लीनेस्ट स्टेट माना गया। और मैट्रिक्स अलग अलग थी कि कैलकुलेट कैसे किया गया या जांच किस बेसिस पर रहे हैं, गार्बेज डिस्पोजल कैसा हो रहा है, open defecation free, functionality, maintenance of community toilets, safe management faecal sludge का ये अच्छे से किया जा रहा है या नहीं, और इसी के बेसिस पे उनको रैंकिंग दी जा रही है। फिर गंगा सिटी के बेसिस पर अलग है कि गंगा सिटी को कैटेगराइज किया गया है, जो गंगा सिटी के बगल में जो बड़े बड़े टाउन्स होंगे उनको भी इस कैटेगरी के बेसिस पर रैंकिंग दी गई है। बट क्वेश्चन ये आता है, are cleaner cities cleaner because they are better position to access state fund? क्या पहले से ही जो क्लीनेस्ट सिटी है वो तभी क्लीनेस्ट पाँच साल से इंदौर क्यों बन रही है? क्योंकि मध्य प्रदेश से क्या स्टेट फंडिंग उस सिटी को बहुत ज़्यादा जाता है इस वजह से। तो ट्राई ये करना चाहिए जो वल्नरेबल हैं, जो लास्ट है, उनको फंडिंग ज़्यादा देनी चाहिए as compare to Indore, right. तो ये भी हमें करना चाहिए या इक्वल फंडिंग देनी चाहिए। तो both at the regional level और the central level there should be more qualitative analysis of whether Indian cities are getting cleaner in the aggregate और if numbers are hiding inequity, क्या नंबर हाइड तो नहीं हो रहे हैं। नाउ सेकंड है एडिटोरियल्स, रशिया और यूक्रेन। मैं सबसे पहले आपको मैप दिखाता हूँ। ये देखिए मैप देख लीजिए आप, ये है रशिया, ठीक है, ये है रशिया, ये है यूक्रेन। और यूक्रेन में अटैक कहाँ से हो सकता है, देखिए ये रशिया का पूरा पार्ट है। यहाँ पर देखिए ब्लैक सी आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा, ब्लैक सी के चारों ओर की जो कंट्रीज़ हैं वो कौन कौन सी है, इस पर ट्रिक पूछी जाती है, ठीक है। ये है ब्लैक सी, ठीक है, ये है यूक्रेन। तो यूक्रेन के ये पूरे देश हैं और यूक्रेन से यहाँ पर रशिया है, यहाँ पर यूक्रेन है। अब 2014 में अब देखिए क्या हुआ था कि रशिया ने यूक्रेन का क्रीमिया जो पार्ट है वो एनेक्स कर लिया था। अब देखिए उसके चलते हुए अभी क्या हो रहा है, रशिया और Ukraine must abide by their commitment in the Minsk accord. दोनों ने ये बोला था कि हम दोनों ट्रूप्स नहीं मोबिलाइज करेंगे। अभी हो क्या रहा है, मैसिव मोबिलाइजेशन हो रही है रशियन ट्रूप्स की on the Ukraine border and occasional outbreak of violence along the lines of contact between Russian backed rebel in the contested Donbas region and Ukrainian troops have been pushed both countries to the brink of an open conflict.
बाल्टिक सी, ब्लैक सी, यहाँ से पर क्या हो रहे हैं, ट्रुप्स मोबिलाइज किए जा रहे हैं यूक्रेन की तरफ। अब रशिया क्यों चाहता है यूक्रेन पर कब्जा करना? बहुत सारे इसके रीजन है। क्रीमिया को एनेक्स किया तो बहुत सारे, देखिए रशिया में अनट्रैप्ड नेचुरल रिसोर्सेज हैं जो रशिया अगर एनेक्स कर लेता है तो उनकी इकोनॉमी में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। In the Black Sea Russian President Vladimir Putin dispatched vessel to shadow US warship. Black Sea में यूएस की वॉरशिप थी तो रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने भी डिस्पैच कर दिया अपना वेसल। 2015 में फिर से ओपन कॉन्फ्लिक्ट हुए थे, मिन्स्क का एग्रीमेंट साइन हुआ था। ये पूरा ये था कि पीस एग्रीमेंट होना चाहिए ये, ठीक है, कि दोनों ही लड़ाई ख़त्म कर रहे हैं। बट दूसरी साइड रशिया ने इससे पहले ऑलरेडी 2014 में क्रीमिया को एनेक्स कर लिया था, but such move could further deteriorate its already ruptured ties with the West. अब रशिया के वेस्ट के साथ टाइज जो जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ के साथ, अमेरिका के साथ, वो इसलिए भी बुरे हो जाते हैं क्योंकि रशियन एनेक्सेशन पॉलिसी अभी फॉलो कर रहा है, right. The West should push both side to resume talks. West को, यूरोपियन यूनियंस को, अमेरिका को आ, जो पुश करना चाहिए ताकि टॉक्स को रिज्यूम करो and live up to their commitment as per the Minsk agreement to restore relative peace on the border. फिर ये वही रिलेटेड है किसान मोर्चा से, इसको आपको नहीं करना। आ, जब विंटर सेशन शुरू होगा ना, देखिए तीन सेशन होते हैं, budget session, monsoon session, winter session. जब विंटर सेशन में आ गए फिर हम ये स्टार्ट करेंगे। नाउ बात करते हैं keeping a close eye on China nuclear capabilities. अब चाइना धीरे धीरे, जब चाइना की एक रिपोर्ट आई, रिपोर्ट का नाम है चाइना मिलिट्री पावर रिपोर्ट, और इसमें जब देखा गया तो पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना, जो चाइना की आर्मी का नाम है, वेरियस मिलिट्री पावर ये अपनी इंक्रीज कर रही है, जिसमें quantitative strength, atomic yield, delivery capability and posture बढ़ रहा है। बाई 2027, 2027 तक जो चाइना की मिलिट्री पावर रिपोर्ट है वो एस्टिमेट किया जा रहा है कि 200 से 700 न्यूक्लियर जो वेपन है वो बढ़ जाएंगे। Low yield weapon have been area of interest and development for the PRC. Low, अब देखिए लो यील्डेड न्यूक्लियर वेपन तो है, उसके साथ साथ इनकी एक जगह है, साइट है। अगर जोग्राफिकल लोकेशन पूछा गया, मैप बेस्ड लोप नूर न्यूक्लियर जो फैसिलिटी है उसको चेक किया जा रहा है, उसमें टेस्ट करता रहता है अपना चाइना, राइट। और धीरे धीरे अपनी न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ बढ़ा रहा है। For India there are some serious implication with China increasing military nuclear military capabilities बढ़ा रहा है, तो सीरियस इंप्लीकेशन तो देखने को मिलेंगे। Finally India must pay close attention to the sub surface leg of PRC nuclear arsenal और चेक करना चाहिए। डिस्पाइट कोविड नाइन्टीन होने के बावजूद भी उन्होंने अपने न्यूक्लियर को स्ट्रेंथ किया। तो भारत तो यार एक तरह से लैंड बाउंडेड उनका पार्टनर है, तो किस तरह से भारत को सबसे ज़्यादा कंसर्न रहेगा जब चाइना की न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ बढ़ रही हैं। तो उसके बाद ओपेट पेज से है मीट से रिलेटेड। चलो ये बताओ, कोई मीट खा रहा है तो वो गलत है क्या?
या सही है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। पर राइट टू फूड है, अपने बेसिस का खाना खाना ये आपका अधिकार है। गुजरात की बात करूँ, गुजरात में पंद्रह परसेंट शेड्यूल ट्राइब हैं, दस परसेंट मुस्लिम हैं, seven point five percent schedule caste and about fifty percent other backward classes generally Jainism और वैष्णवाइट्स जो वो मेजोरिटी में है। हाल ही में क्या हुआ, बहुत सारी फूड अथॉरिटीज़ ने, गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स ने बोला जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं जो मीट काट के देते हैं उनको बैन करो आप, उनको नहीं चलाओ। तो मेजर यार उनकी लाइवलीहुड कैसे चलेगी? This is because Gujarat socio culture dominate करता है जैन से वैष्णव। अब जैन जैनिज्म वाले वही प्याज लहसुन वाला भी नहीं खाते हैं, है ना, तो वही वही नहीं कहेंगे, मेजोरिटी तो जैन्स वही होती है ना कि प्याज मत डालो, लहसुन मत डालो हमारे खाने में, तो ये डोमिनेटेड जैन्स है। बट जो माइनॉरिटी के साथ किया जा रहा है वो गलत है। इवन सेलिब्रिटी जो शेफ हैं संजीव कपूर, उन्होंने अपना पहला वेजिटेरियन रेस्टोरेंट खोला अहमदाबाद में 2009 में। This dominant Mahajan culture is marked by belief in non violence पे, टीटोटलिज्म, ऑस्टेरिटी पे बिलीव करता, इवन नॉन वेजिटेरियन ना खाने पे बिलीव करता। पर मोस्ट ऑफ रोड साइड जो फूड स्टॉल्स हैं जो मीट बेच रहे हैं, जो कि माइनॉरिटी चला रही हैं यार, बाय लोअर क्लास चला रहे हैं, लोअर कास्ट हिंदूज और माइग्रेंट्स चला रहे हैं, जो कि गलत है। तो अपनी livelihood, right to life with dignity होना चाहिए, स्टेट का वेलफेयर भी होना चाहिए, राइट। तो आप डायरेक्टली गुजरात सरकार से तो यही डिमांड है कि प्रॉपर ये करना चाहिए कि जो माइनॉरिटी का वेलफेयर जिस पर्टिकुलर चीज़ से हो रहा है, अगर माइनॉरिटीज़ ही बेच रही हैं ये फूड स्टॉल्स तो उनको ही आप बैन कर रहे हो। मध्य प्रदेश ने लॉन्च किया हाल ही में cow welfare measures with an eye on 2023 assembly election. Shivraj Singh Chouhan ने गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हम काउ वेलफेयर जो प्लान है वो सेटअप करेंगे। He directed official to build 2200 गौशाला बना सकते हैं, डेवलप 6 गौशालाज एज ट्रेनिंग सेंटर्स। ये एक अच्छी बात भी है। हाल ही में क्या हुआ, बहुत सारे कंट्रोवर्शियल इशू आ रहे हैं डेटा प्रोटेक्शन बिल पे। 2019 से बातें चल रही हैं और 5 सांसद तो ये भी कह रहे हैं कि यार ये कुछ जो प्रोविज़न गलत है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे डेटा प्रोटेक्शन बिल में ऐसे क्लॉज हैं जो अलाउ करता है केंद्र सरकार को कि बहुत सारी एजेंसीज़ को आप डेटा प्रोटेक्शन बिल से हटा सकते हो, ऐसा केंद्र सरकार के पास पावर रहेगी, जो कि एक गलत है। At least 5 of the 30 members of joint parliament committee on the personal data protection bill are expected to move dissent notes to panel report on the legislation. देखिए है क्या पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल 2019, how our data get regulated, GS paper 3, cyber security, IT and computers, government policies और इंटरवेंशन में पूछ सकते हो। डेटा क्या होता है? एक लार्ज कलेक्शन है इंफॉर्मेशन का जो कि कंप्यूटर में स्टोर की जा सकती हैं। Actual context that we should know about the data कि बी एन श्रीकृष्णन की कमेटी है, जिन्होंने डेटा के बारे में उनकी मतलब चेयरमैनशिप में ही ये कमेटी बनाई गई। अब इस बिल में सबसे पहले डेटा बताया गया है कि एक एक्चुअल में डेटा क्या होता है। Personal data, sensitive data, critical personal data. Personal data में क्या आएगा? नाम, उसका एड्रेस आएगा। सेंसिटिव पर्सनल डेटा में फाइनेंशियल कंडीशन, उसकी हेल्थ की condition, sexual orientation, biometric, gen, genetic, transgender status, caste कौन सी है, रिलीजियस बिलीफ, हिंदू है, मुस्लिम है। क्रिटिकल पर्सनल डाटा में जैसे नेशनल सिक्योरिटी, मिलिट्री सिक्योरिटी पर बात आ जाती है। तो बिल क्या कहता है? बिल इंक्लूड करता है exemption from processing data without an individual consent for reasonable purposes. तो बिल ये भी एक अच्छी बात कहता है कि अगर कोई इंडिविजुअल की कॉन्सेंट नहीं है तो आप नहीं दे सकते, अपना डेटा देने की ज़रूरत नहीं है। हर एक कंट्री में एक डेटा प्रोटेक्शन ऑफिसर होना चाहिए। अगर किसी कंपनी में नहीं होता तो उसमें पेनल्टी भी पड़ेगी, ठीक है। It legislates on the right to be forgotten. कोई कंपनी ले भी रही है तो आप अगर चाहते हैं कि मेरा डेटा यहाँ से निकल जाए तो वो निकल निकाला जा सकता है। बिल स्टेट दैट पेनाल्टीज़ पाँच करोड़ से और दो परसेंट लग सकती है टोटल टर्नओवर में। Company executive in charge can also face jail terms of up to three years. Data protection bill के फ़ायदे क्या हैं? Data localization can help law enforcement agencies investigation और इन्फोर्समेंट के लिए। अगर डेटा लोकलाइजेशन हो गया, देखो डेटा अगर अपने ही एरिया में लोकलाइज किया गया, भारत में ही, देखिए फेसबुक का डेटा इंडियन यूज़र्स का इंडिया में नहीं है बल्कि वहीं अमेरिका में है। वैसे डेटा लोकलाइजेशन हो गया तो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज को मदद मिल जाएगी, पुलिस को मदद मिल जाएगी, जो फेक न्यूज़ है उसको मॉनिटर किया जा सकता है, राइट। साइबर अटैक्स रोके जा सकते हैं। पर डिसएडवांटेज क्या है? डिसएडवांटेज बहुत सारे इंपॉर्टेंट है कि जैसे फेसबुक और गूगल से कहा गया कि भारत में ही आप डाटा लोक डेटा को लोकलाइज करो, पर जो टेक्नोलॉजी जाइंट्स हैं वो कहेंगे यस यार इंडिया जो देश इतना अच्छा है वो प्रोटेक्ट प्रोटेक्शनिस्ट जो पॉलिसी है, प्रोटेक्शन वाली पॉलिसी इम्प्लीमेंट कर रहा है कि यार अमेरिका में क्यों नहीं हो सकता, इंडिया में ही क्यों करना ज़रूरी है। इससे मतलब जो बिजनेस के ट्रेड एक्चुअल में लिबरल थॉट्स होते हैं वो कम हो जाते हैं, ठीक है। Conclusion, according to Supreme Court in the Puttaswamy judgment, right to privacy एक फंडामेंटल राइट है और नेसेसरी है हमें अपने राइट को प्रोटेक्ट करना। हाल ही में एक रिपोर्ट आई कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी अर्बन पुअर्स की बहुत कम हो रही है, नौ साल गिर चुकी है मैन में, 6.2 इयर्स गिर चुकी है वीमेंस में। अब ऐसी रिपोर्ट आई Azimji Premji University in collaboration with 17 regional NGO जो काम करती हैं अक्रॉस इंडिया। रिपोर्ट बताती है, रिपोर्ट का नाम है health care equity in urban India. ये हेल्थ वल्नरेबिलिटीज़ को एक्सप्लोर करती है।
इंडियन पॉपुलेशन जिस हिसाब से बढ़ रही है, उन रैपिड ग्रोथ हो रही है, उसके बेसिस पर उनकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी को भी चेक किया जा रहा है। इसके पीछे का कारण बताया जा रहा है कि हेल्थ गवर्नेंस अच्छा नहीं है, फाइनेंशियल बर्डन बहुत ज़्यादा जाता है, डेली की लाइवलीहुड के चक्कर में आपका जो खाने का भी पैसा है वो डिजीज़ में चले जा रहा है। तो एट द एंड हमें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन बढ़ाना पड़ेगा, गवर्नेंस बढ़ानी पड़ेगी, बिल्डिंग एक कॉम्प्रिहेंसिव डायनेमिक डेटाबेस क्रिएट करना पड़ेगा। कोमॉर्बिडिटीज़ मतलब जिनको एक से ज़्यादा बीमारियां हैं, बीमारी हैं उनको, strengthening health care provision, national urban health mission, ये सब इम्प्रूव करने चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया लाइफ एक्सपेक्टेंसी वाला। अब बात करते हैं तो जब भी अर्बन पुअर की बात आए तो वो आप जो एग्जाम्पल हैं ज़रूर डालें। वर्ल्ड लेवल की बात करते हैं, <clears throat> आप सबको पता है टेनिस प्लेयर हैं पेंग शुई, चाइना की हैं। इन्होंने चाइना की एक, अ, सीनियर मोस्ट कम्युनिस्ट पार्टी के, जो अभी एक ही वन पार्टी रूल चलता है चाइना में, उनके अगेंस्ट एलिगेशन लगाए सेक्सुअल असॉल्ट के। अब दो हफ्ते से इनका सोशल मीडिया में कोई पब्लिक, अ, डोमेन में चीज़ें नहीं दिख रही हैं, पोस्ट नहीं दिख रहा, तो इनको भी मे बी गायब कराया जा सकता है। बट ऐसे देश में रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। देखो इंडिया में आप कुछ भी बोलो, इवन सरकार के अगेंस्ट बोलो, पीएम मोदी के अगेंस्ट बोलो, अगर पॉजिटिव क्रिटिसिज्म है, नेगेटिव नहीं बट ट्रू है, तो आप कुछ भी एलिगेशन लगा सकते हो। बट यहाँ पर चाइना ऐसा देश है, कम्युनिस्ट देश है, जहाँ पर एक, अ, बंदे की जो एक्चुअल में फंडामेंटल राइट हैं उनको तो इंश्योर ही नहीं किया जाता। ऐसे देश में रहने का फ़ायदा क्या? इवन ये सिर्फ सोचो कोई भी ऑफिशियल अथॉरिटी होगी उसके अगेंस्ट कोई एलिगेशन लगेंगे वो तो जाएंगे ही नहीं ना, क्योंकि सरकार जिसकी है वही काम कर रहा है। सीनियर मोस्ट चाहे कितना भी सेक्सुअल असॉल्ट किया गया है तो उसको कटघरे में लाओ, law, uh, procedure established by law होना चाहिए, जो कि नहीं है चाइना में। ठीक है, ठीक है। वर्स्ट अगर मैं कंट्री बोलूँ तो नॉर्थ कोरिया से भी वर्स्ट तो ये है। बिजनेसमैन चाहे तो सरकार को क्रिटिसाइज़ ही नहीं कर सकते, मतलब उनकी फेक इमेज नहीं बना सकते, राइट। अगर ट्रू भी है तो उसको भी छुपाया जाता है। सूडान में मिलिट्री कूप चला है, इसके चलते हुए जो वहाँ के मिलिट्री लीडर होंगे पर्टिकुलर, वो क्या करेंगे, अब डेमोक्रेसी को हटा के अपना काम चलाएंगे। ठीक है। Protest breakout in the Pak port city over CPEC. China Pakistan economic corridor है जो कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से जाता हुआ है और इसमें रोड्स, बिल्डिंग, हाईवेज ये बनाए गए हैं। बट uh, हमेशा इंडिया क्रिटिसाइज़ करता है जो सी पैक है वो गलत है क्योंकि वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से जा रहा है, राइट, जो कि हमारी सॉवरेनिटी को वायलेट करता है। श्रीलंका ने हाल ही में क्या कहा था कि फर्टिलाइज़र पे बैन लगना चाहिए, बट अब वो बैन हटा दिया गया है क्योंकि यार किसान ने अपनी फसल बो दी, अब उसको फर्टिलाइज़र किया है तो लगातार श्रीलंका ने कहा कि हम ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट करेंगे, बट इसका मतलब सडन नहीं है कि फर्टिलाइज़र को बैन करो। फर्टिलाइज़र कम आप खरीद सकते हो ये हो सकता है, पर पूरी तरह बैन करना एक सही सॉल्यूशन नहीं है। अब यूके में एक जांच चल रही है रेशियल बाइसनेस के बारे में। ब्रिटेन का स्टैटिस्टिक्स ये कहता है कि जो ब्लैक हैं, साउथ एशियन पीपल हैं, उनकी डेथ ज़्यादा हुई ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। और दूसरा ये भी बोला गया जो ऑक्सीमीटर होता है ना, जिससे ऑक्सीजन लेवल sorry blood oxygen level check किया जाता है, वो पर्टिकुलर क्या है, डार्कर स्किन में काम नहीं कर रहा है। अब इस पर जांच की जा रही है क्या ये सही है या नहीं। मनी वाइज इसके बाद डिस्कस करेंगे। पूरे कंप्लीट न्यूज़पेपर को हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है। इसके हाईलाइटेड वर्जन आपको पेड ग्रुप में मिल जाते हैं। और याद रखना, जिससे UPSC 2022 की तैयारी नहीं हो पा रही है, ऑलरेडी कोचिंग ज्वाइन भी की है, तो हमारा गारंटेड 60 बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। पर्टिकुलर टू द पॉइंट आपको नोट्स दिए जाते हैं, उनकी वीडियोज़ हैं। तो एक मतलब रीजनल लेवल पर आपको ज़्यादा अपना माइंड डाइवर्ट नहीं करना। एक हमारे नोट्स पढ़ो, हमारी वीडियोज़, उसका ही मेरे पास हमारा एक्सप्लेनेशन पढ़ लो, ठीक है। आज मे भी हम एक जो polity की वीडियो है वो मैं लाइव कर दूंगा यूट्यूब पे। कमेंट बॉक्स में बताना जिसने ला, लास्ट तक देखा है कि गारंटेड 60 बैच की एक polity की वीडियो क्या आप देखना चाहते हैं कि कितना ज़्यादा आपको एडवांस उससे पॉलिटिकल, क्योंकि PRELIMS का क्वेश्चन आप खुद से पढ़ोगे ठीक है, बट एक जो एक्सपीरियंस है जो बता सकता है कि उस पर्टिकुलर पॉइंट को UPSC किस डिमांड तक टच करता है, फिर वो पढ़ने का टाइम आपका वेस्ट चल जाएगा। तो बहुत यार बुद्धिजीवी कोचिंग इसलिए भी लेते हैं बहुत जो बच्चे हैं पर्टिकुलर, क्योंकि एट द पॉइंट आप उस लेवल को रीच नहीं कर पाओगे, क्योंकि जिसने ऑलरेडी छः सात साल से, मुझे एक्सपीरियंस है छः साल का सात साल का, ठीक है, UPSC से रिलेटेड आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं, हमने वीडियो डाली है प्लेलिस्ट में। तो आपको डिमांड आपको कौन बता पाएगा, एक टीचर ही बता पाएगा जनरली, ठीक है। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही करते हैं, एंड कोड रखते हैं। आप एंड कोड में यही बताना कि क्या polity की एक वीडियो फ्री में हम यूट्यूब पर लाइव करें या नहीं। Thank you, have a nice day.